नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं enn bharat और मैं हूं प्रीति। आज हम आपको एक वीडियो दिखाकर अपने आज के वीडियो की शुरुआत कर रहे हैं। आप यह वीडियो देखिए। यह वीडियो जो हम बना रहे हैं वह कांग्रेस के एक युवा नेता आशीष शर्मा के इंटरव्यू के आधार पर उनके कथन को एवं राजस्थान की परिस्थितियों को देखकर भविष्य की संभावनाओं को आपके समक्ष रख रहे हैं। अशोक गहलोत कह रहे हैं कि कांग्रेस के लिए हम जान भी दे सकते हैं। और अगर हाल के घटनाक्रम को देखें जो राजस्थान में कांग्रेस पार्टी के अंदर घटित हुई, उसमें अशोक गहलोत के विरोधी या उनके शुभचिंतक दोनों कह रहे हैं कि अशोक गहलोत ने राजनीतिक आत्महत्या कर ली और कुछ हद तक यह सही भी है। और दूसरी कांग्रेस पार्टी में आलाकमान के विरोध का अशोक गहलोत ने अपने राजनीतिक करियर की सबसे बड़ी गलती की जो आत्महत्या करने जैसा है। जी हां, अशोक गहलोत ने कांग्रेस पार्टी के लिए जान दे दी और वह भी आत्महत्या करके। सोचिए और परिस्थितियों को गौर से देखिए और आने वाली परिस्थितियों की कल्पना कीजिए। आपको अशोक गहलोत की आत्महत्या कांग्रेस पार्टी की भलाई के लिए की गई आत्महत्या महसूस होगी। महज एक मिनट के लिए मान लीजिए कि सोनिया गांधी जी ने कहा, विधायकों से रायशुमारी करने के लिए अजय माकन जयपुर आते हैं। आनन फानन में विधायक दल की मीटिंग बुलाई जाती है। उससे पहले मीडिया द्वारा और sachin pilot द्वारा यह माहौल बना दिया जाता है कि sachin pilot मुख्यमंत्री बनेंगे। अजय माकन आते ही अपनी दादागिरी दिखाते हैं कि एक लाइन का प्रस्ताव पास होगा जिसमें सोनिया गांधी को अधिकृत कर दिया जाएगा अगले सीएम के चुनाव के लिए, जबकि सारे विधायकों के पास मीडिया, अखबार और प्रचार तंत्र के द्वारा पहले ही ये धारणा बना दी जाती है कि sachin pilot सीएम बनने वाले हैं। आलाकमान का निर्देश था। अब अशोक गहलोत के समक्ष या उनके समर्थकों के समक्ष दो चीजें थी, या तो कांग्रेस को समाप्त कर दो, राहुल गांधी की भ्रूण हत्या फिर से हो जाए, या फिर खुद को बलिदान कर दो। और अशोक गहलोत ने राहुल गांधी को बचाने के लिए, कांग्रेस पार्टी को बचाने के लिए मुख्यमंत्री क्या भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष पद तक को त्याग कर अपना बलिदान दे दिया। सोचिए, अब सोचने की बारी है। अगर sachin pilot को आलाकमान का निर्देश मानकर अशोक गहलोत चुपचाप कुर्सी त्याग कर sachin pilot का शपथ ग्रहण करा देते, अपने सारे विधायकों पर दबाव डालकर और जाकर अध्यक्ष बन जाते। उसके बाद उनकी सबसे बड़ी जिम्मेदारी होती है गुजरात और हिमाचल प्रदेश का चुनाव जीतना, विपक्षी एकता की बात करना।
और उधर अपना ध्यान लगा देते हैं। राजस्थान के मुख्यमंत्री पद से हटते ही राजस्थान के विधायकों को संभालने में जब अशोक गहलोत जैसा व्यक्ति परेशान रहता है तो क्या sachin pilot संभाल पाते हैं, जिसकी सच्चाई आपने पिछले दो दिनों में देखी है। उनके पास सिर्फ और सिर्फ 15 से 20 विधायक थे। क्या अध्यक्ष बनने के बाद अशोक गहलोत अपना सारा समय sachin pilot की सरकार बचाने में लगा सकते थे? नहीं लगा सकते थे। दूसरी परिस्थितियां बनती हैं राहुल गांधी की यात्रा। जी हां, राहुल गांधी की यात्रा जब राजस्थान में आती और उसी समय operation lotus, operation income tax, operation enforcement directorate, operation CBI के साथ साथ ऑपरेशन धन लक्ष्मी चलती, तो क्या sachin pilot की सरकार बच पाती? उस समय अगर कांग्रेस की सरकार राजस्थान में गिर जाती, जिस समय राहुल गांधी की यात्रा राजस्थान में रहती, तब की परिस्थितियों की कल्पना कीजिए, कांग्रेस पार्टी की स्थिति क्या होती? 2023 तो क्या 2028 तक की परिस्थितियां बिगड़ जाती कांग्रेस के लिए। और उन्हीं सब परिस्थितियों को समझते हुए, आकलन करते हुए सारी बदनामी, जिसमें सत्ता का भूखा, कुर्सी का लालची से लेकर पार्टी का गद्दार, धोखेबाज इत्यादि क्या-क्या उपाय सुनने के लिए अपने आप को तैयार कर आलाकमान से विद्रोह कर, जो सिर्फ कांग्रेस पार्टी बचाने के लिए अशोक गहलोत ने किया, ऐसा त्याग अशोक गहलोत जैसा गांधीवादी नेता ही कर सकता है। उन्होंने आलाकमान से बगावत कर आलाकमान की इज्जत बचाई, कांग्रेस की इज्जत बचाई, राहुल गांधी की इज्जत बचाई, bharat jodo yatra की इज्जत बचाई। देश में जो लोकतंत्र बचाने की लड़ाई लड़ी जा रही है, उसको मजबूती प्रदान करने के लिए देश में जो भाईचारा घटता जा रहा है, नफरत बढ़ती जा रही है, उसकी लड़ाई लड़ने के लिए कांग्रेस पार्टी को मजबूती प्रदान करने की, महंगाई बेरोजगारी से जो देश की परिस्थितियां बद से बदतर होती जा रही हैं, उसे बचाने के लिए अशोक गहलोत ने जो त्याग किया है, जो बदनामी का विष पिया है, अपने 40-50 साल के राजनीतिक जीवन की होलिका जलाई है, ऐसा करने वाला सदियों में एक पैदा होता है। हमारी बातों को गौर से सुनिएगा और कल्पना कीजिएगा कि अगर राहुल गांधी की यात्रा राजस्थान में हो और कांग्रेस की सरकार गिर जाए, कांग्रेस का भविष्य, राहुल गांधी का भाग्य, कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ताओं का वारिस क्या होता। अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे शेयर जरूर करें और अशोक गहलोत को शुभकामनाएं दें। भगवान उनको हिम्मत दे और अगर वह दिल्ली जाते हैं तो किसी अपने जैसे समान अनुभवी, विद्वान, विश्वासी, गंभीर व्यक्ति को अपना नेतृत्व देकर जाएं, ना कि किसी ऐसे व्यक्ति को जिसके कथनी करनी लेखनी में रोज रोज कुछ ना कुछ गलती हो। ऐसे ही और भी खबरों को देखने के लिए देखते रहिए enn bharat. नमस्कार।